प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का। हम लोग पढ़ रहे हैं B.Sc. 2nd year की Thermodynamics पार्ट 2 और इसी के अंतर्गत आज हम एक इम्पोर्टेंट आर्टिकल लेने जा रहे हैं, वो है phase diagram and triple point. Phase diagram and triple point. प्यारे बच्चों, हम लोग सभी जानते हैं कि जितने भी मैटर होते हैं सब्सटेंस, वो थ्री स्टेट्स में होते हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस। अब जब ये स्टेट्स चेंज होती हैं from one state to another states, तो हम कुछ उनमें हम टर्म्स हैं जिनके बारे में हम लोग जानते हैं और जिन्हें आज हम फेस डायग्राम और Triple Point को एक्सप्लेन करते समय यूज करेंगे। तो चलिए पहले उन्हीं टर्म्स को जान लेते हैं कि वो क्या हैं। जैसे आप जानते हैं एक टर्म होती है जिसे हम कहते हैं फ्यूजन, यानी कि जब कोई लिक्विड सॉलिड में कन्वर्ट होता है तो उसे हम फ्यूजन कहते हैं। यानी अगर हमारे पास स्टेट है लिक्विड, तो लिक्विड से सीधा वो सॉलिड में कन्वर्ट हो, तो इस प्रोसेस को, इस कन्वर्जन को हम फ्यूजन कहते हैं। When the substance changes from state, ये स्टेट है liquid to solid, then it is called, then it is called fusion. आप समझ गए होंगे प्यारे बच्चों कि ये विपरीत अगर हम बात करें मेल्टिंग, मेल्टिंग क्या होती है, तो इसको देखिए कि जब कोई सॉलिड स्टेट से लिक्विड स्टेट में मैटर चेंज होता है तो उसे हम कहते हैं मेल्टिंग। यानी कि ये देखिए, ये इधर है और ये इधर है, इसे हम कहेंगे मेल्टिंग। आप समझ गए होंगे कि conversion of solid to liquid state is called melting, ये टर्म है। यानी कि आप इसे इस तरह से लिख सकते हैं, conversion of solid to liquid state is called melting. बढ़िया ढंग से डायग्राम के साथ समझते हुए ये सारी चीज़ें, इनके Hand Written Notes भी आपको लिंक जो हमारा डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप एज सच इनके नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। दो ही चैनल हैं हमारे, एक IC Sir Physics और एक PhysicsbyICSir। इन दोनों ही चैनल्स को आप सब्सक्राइब करके रखिए। कुछ वीडियोज़, अ, एक चैनल पे हैं और कुछ दूसरे पर हैं, लेकिन कंप्लीट फिजिक्स के लिए इन दोनों चैनल्स के बारे में आपको एकदम डायरेक्ट कांटेक्ट में रहना ज़रूरी होगा और उसके लिए इन दोनों ही चैनल्स को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकॉन दबाइए ताकि आपको समय पर, अ, जो जो आपको ज़रूरत होगी वो वीडियोज़ आपके लिए अपलोड हम लोग इन्हीं दोनों चैनल्स पे करते रहेंगे। वेपोराइजेशन, प्यारे बच्चों, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि लिक्विड से वेपर में कन्वर्ट हो अगर स्टेट तो उसे कहते हैं। ये देखिए, लिक्विड से आप वेपर की तरफ जा रहे हैं तो इस स्टेट को हम कहते हैं वेपराइजेशन, यानी लिक्विड टू वेपर। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? वेपराइजेशन। यानी कि आप समझ गए हैं कि conversion of liquid to vapour, vapour state is called vaporisation. ये टर्म हम इसमें यूज करना है। एक होता है लिक्विफिकेशन। लिक्विफिकेशन में क्या होता है कि ये हमारे जो वेपर स्टेट हैं ये कन्वर्ट होते हैं किसमें, ये देखिए वेपर से अगर हम लिक्विड में कन्वर्ट होते हैं तो उसे हम लिक्विफिकेशन कहते हैं। फिकेशन, ये देखिए, यानी कि नेक्स्ट टर्म में उसी की बात कर रहा हूं, लिक्विफिकेशन। और आप समझ गए हैं conversion of vapour to liquid is called liquefaction. Vapour to liquid is called liquefaction. इसमें एक टर्म और आती है प्यारे बच्चों, जिसको हम कहते हैं सब्लिमेशन। मैं यहां लिख देता हूं कि सॉलिड से डायरेक्ट वेपर में कन्वर्ट होते हैं। ये हमारी वेपर स्टेट है और ये सॉलिड से डायरेक्ट वेपर में कन्वर्ट हो जाते हैं। जैसे बहुत कोई गर्म आपने देखा होगा, जब चपाती बनाते समय बहुत ज़्यादा गर्म चीज़ के ऊपर अगर आप कोई सॉलिड डाले और डायरेक्ट बिना लिक्विड स्टेट में जाए वो सीधा वेपर में कन्वर्ट हो जाए तो उसे हम सब्लिमेशन कहते हैं। सब्लिमेशन।
इसका सीधा मतलब हुआ the conversion of solid to vapours directly is called sublimation. Conversion of solid to vapour state, state is called sublimation. एक टर्म और आती है जिसे हम होर्सफोर्स्ट कहते हैं, जहां वेपर से डायरेक्ट सॉलिड में कन्वर्ट होते हैं, यानी कि होर्सफोर्स्ट। ये देखिए ये क्या होती है, इसमें क्या होता है कि वेपर से डायरेक्ट जो सॉलिड में कन्वर्जन होता है उसे हम होर्सफोर्स्ट कहते हैं, यानी कि conversion from vapour to solid directly is called hoarfrost. तो प्यारे बच्चों इस तरह से आपने, यानी कि ये वाली जो मैं अब स्टेज बता रहा हूं कि वेपर से डायरेक्ट, ये देखिए सॉलिड में कन्वर्ट है, इसे कहते हैं स्टेट। तो ये डिफरेंट टर्म्स हैं जिन्हें अब हम Phase Diagram और Triple Point को समझने के लिए करेंगे। It is the graph between pressure and temperature in equilibrium of, uh, two states of a substance or you can say matter. प्यारे बच्चों हम लोग सभी जानते हैं कि अभी हमने ती-, अभी हमने यहाँ पर देखा कि जो सॉलिड है, लिक्विड है, गैसेज हैं, ये जो स्टेट हैं सब्सटेंसेस की, ये बदल जाती हैं और ये डिपेंड करता है उसके ऊपर जो प्रेशर और टेम्परेचर की कंडीशंस पर। अगर हम टेम्परेचर और प्रेशर को बदलते हैं तो ये स्टेट्स बदल जाती हैं, लेकिन एक, एक पर्टिकुलर जो, अ, प्रेशर टेम्परेचर का कॉम्बिनेशन होता है जहां ये दो स्टेट्स, अ, या तीनों स्टेट्स भी किसी पॉइंट के ऊपर वो इक्विलिब्रियम कंडीशंस में होती हैं, तो उसी ग्राफ को हम Phase Diagram कहते हैं। आप देख रहे हैं ना, फेज, फेज का मतलब होता है कि बस अब वो बदलने वाली होती है, वो just at a point to change. अगर हम थोड़ा सा भी प्रेशर और टेम्परेचर में से चेंज कर दें तो वो स्टेट बदल जाए। तो इस तरह का इक्विलिब्रियम अवस्था में जो ग्राफ होता है प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में, उसे ही हम कहते हैं Phase Diagram. और देखते हैं कि हमारा जो, अ, आइस का है, कार्बन डाइऑक्साइड का है, इनके डिफरेंट टाइप के जो Phase Diagram कैसे आते हैं और उनमें जो different Phase Diagram, Phase Diagram of Ice, यहां हम ये भी बात कह सकते हैं कि थ्री स्टेट्स ऑफ वाटर। प्यारे बच्चों, अब हम आइस यानी कि जो हम जानते हैं कि जो वाटर है ये थ्री स्टेट्स में होता है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। तो इसका जो प्रेशर टेम्परेचर जो ग्राफ है वो कैसा आता है उसको देखेंगे, और हम फर्स्ट लेटेंट हीट इक्वेशन जिसे हम क्लासियस क्लेपेरन इक्वेशन कहते हैं उसे ये भी देखेंगे कि जब एक स्टेट बदलती है तो वॉल्यूम इंक्रीज होता है या डिक्रीज होता है, और फिर लास्ट में हम देखेंगे कि Triple Point क्या होता है। तो चलिए, the nature of the Phase Diagram of Ice क्या होती है। प्यारे बच्चों, ये तो हमने आपको पहले ही बता दिया कि it is the pressure temperature graph of, uh, matter in when they two states of matter are in equilibrium position. तो वो कैसा होता है वो देख लीजिए। The nature of, uh, the Phase Diagram of Ice यानी कि इज एज शोन, एक तरफ हम टेम्परेचर ले रहे हैं और दूसरी तरफ हम प्रेशर। ये देखिए Phase Diagram कैसा आएगा, किस तरह का आता है वो देख लीजिए। वो कुछ इस तरह का आता है, ओ ए और इसको बी कह देते हैं और इसको सी। यहाँ पर जो है आप देख रहे हैं कि आइस यानी कि जो वाटर है वो सॉलिड अवस्था में होता है, आइस की फॉर्म में वो ये, ए, कंडीशन है। और यहाँ पर जो है वाटर, ए, लिक्विड फॉर्म में होता है, यानी ये उसकी लिक्विड स्टेट होती है, और इस रीजन में जो वाटर है वो वेपर स्टेट में होता है, वाटर वेपर्स आप कह सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो nature of the Phase Diagram of, uh, Ice is as shown. अब इसमें आपको जो डिफरेंट, uh, लाइंस दिखाई दे रही हैं, ओ ए, ओ बी, ओ सी, इनको एक्सप्लेन करेंगे और फिर हम देखेंगे कि ये जो पॉइंट ओ है जिसे हम आगे चल के Triple Point कहने वाले हैं, इसको भी, अ, बताएंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं। सबसे पहले आप कैसे लिखेंगे कि the nature of the Phase Diagram of Ice is as shown. अब देखिए कि Along line O A, ये देखिए, अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा भी प्रेशर या फिर टेम्परेचर, ये देखिए, चेंज कर देते हैं तो स्टेट बदल जाती है, लेकिन इस लाइन के अलोंग दोनों ही अवस्था में, यानी कि आइस और वाटर जो है वो इक्विलिब्रियम पोजीशन में होती हैं। थोड़ी सी भी पोजीशन चेंज करोगे तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा या लिक्विड से फिर आइस में बदल जाएगा अगर हम प्रेशर और टेम्परेचर को चेंज करते हैं। आप यहाँ पर ये लिख सकते हैं कि along line O A only ice यानी कि solid and water liquid exist simultaneously. Only the ice and liquid coexist simultaneously. ये दोनों स्टेट एक साथ इस लाइन के अलोंग। इसलिए देखिए इसी लाइन को हम फ्यूजन लाइन कहते हैं, क्योंकि यहां पर हमने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि यहां आइस से यानी कि सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्जन हो रहा है इस लाइन के क्रॉस होते ही, चेंज होते ही। इसलिए हम इस लाइन को, सो इट इज कॉल्ड, इस लाइन को हम कहते हैं, it is called fusion line. प्यारे बच्चों, इसे हम फ्यूजन लाइन कहते हैं। अब यहां पर ध्यान से देखिए, एक पॉइंट आपको नजर आएगा कि प्रेशर जब इतना है तो टेम्परेचर इतना, अगर हम थोड़ा सा भी प्रेशर और बढ़ाते हैं तो टेम्परेचर घटता है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर dp by dt, जो change in pressure and change in temperature, ये क्या है, ये नेगेटिव आएगा। प्रेशर बढ़ाने से टेम्परेचर घट रहा है। dp by dt is negative along this fusion line OA। अब let us use here the Clausius Clapeyron equation, यानी कि अकॉर्डिंग टू क्लेपेरॉन इक्वेशन, और उस इक्वेशन में आप जानते हैं कि ये dp by dt क्या होता है, it is equal to L by T into V two minus V one. ये है हमारी क्लासियस क्लेपेरॉन इक्वेशन। अब यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि ये क्या है, ये तो नेगेटिव है। ये नेगेटिव कब होगी, ये तो बाकी सब तो पॉजिटिव है, इसका मतलब सीधा सा है कि V two minus V one जो है ये नेगेटिव है, यानी कि ये ग्रेटर, लेस देन जीरो है।
इसका सीधा मतलब निकलता है कि V1 is greater than V2। इसका मतलब जो शुरू में वॉल्यूम था वो ज़्यादा है और फाइनल वॉल्यूम कम है। यानी कि जब स्टेट आइस टू लिक्विड में कन्वर्ट होती है तो वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है, यानी volume decreases when the water changes from, uh, ice to liquid. So आप यही लिखेंगे, the volume decreases when state changes from solid to liquid. ये देखिए अलोंग ओबी। अब हम इस लाइन की बात करते हैं। देखिए इस लाइन के अलोंग क्या हो रहा है, वाटर लिक्विड फॉर्म में और इधर है वाटर वेपर फॉर्म में। ये इस लाइन के अलोंग ये दोनों साइमल्टेनियसली कोएग्जिस्ट करते हैं। थोड़ा सा भी अगर हम प्रेशर और टेम्परेचर को चेंज करते हैं तो वो उसकी जो फेज है वो बदल जाता है, उसकी जो स्टेट है वो बदल जाती है। यानी कि along OB water and water vapour coexist simultaneously. It is called vaporization line. यहां पर आप देख रहे हैं कि लिक्विड से वेपर में कन्वर्जन हो रहा है, इसलिए वेपराइजेशन लाइन कहते हैं। अब यहां पर एक पॉइंट और देखिए कि जैसे जैसे अगर हम प्रेशर को इंक्रीज कर रहे हैं तो टेम्परेचर भी बढ़ता है। यानी कि सीधी सी बात है, यहां पर dp by dt ये क्या आ रहा है, ये पॉजिटिव आ रहा है, dp by dt positive आ रहा है। और according to the, uh, first latent heat equation और Clausius Clapeyron equation we can say that dp by dt, इसका मतलब क्या हुआ, according to this equation we can say here that L upon T into V2 minus V1 it is positive. और ये पॉजिटिव कब होता है, या भी ये, ये तभी होगा जब हमारा V2 minus V1 positive होगा। और ये पॉजिटिव इसका सीधा मतलब ये है कि V2 is greater than V1। यहाँ से एक बात स्पष्ट हो गई कि जो फाइनल वॉल्यूम है वो इनिशियल वॉल्यूम से ज़्यादा है। यानी कि जब कोई स्टेट लिक्विड टू वेपर में कन्वर्ट होती है इस कंडीशन में वाटर के केस में, तो क्या हो रहा है कि उसका जो फाइनल वॉल्यूम है वो ज़्यादा हो जाता है। ये देखिए, यानी कि वॉल्यूम इंक्रीज करता है। हम यही कहते हैं कि when state changes Changes from liquid to liquid to vapor, the volume increases. Volume increase कर रहा है। अब देखिए प्यारे बच्चों, अब हम इस लाइन की बात कर लेते हैं ओसी। इसके अलोंग क्या हो रहा है कि वेपर से और आइस यानी कि सॉलिड में कन्वर्जन हो रहा है, या फिर आइस से सीधे वेपर में कन्वर्ट हो रहे हैं। तो इस लाइन को हम सब्लिमेशन लाइन कहेंगे। Along OC ice and water vapour, आप देख रहे हैं आइस एंड वाटर इस लाइन के अलोंग ये साइमल्टेनियसली एग्जिस्ट कर रहे हैं, coexist simultaneously, and it is called sublimation line. अब यहां पर देखिए प्यारे बच्चों कि जैसे जैसे हम प्रेशर को इंक्रीज कर रहे हैं तो टेम्परेचर भी बढ़ रहा है, ये देखिए। इसीलिए हम कह रहे हैं यहाँ पर कि dP by dt is positive. And using the, uh, Clausius Clapeyron equation, we can say here that, uh, dP by dt is equal to L upon T minus T into V2 minus V1. ये पॉजिटिव है और ये पॉजिटिव कब होगी? जब V2 minus V1 positive होगा। इसका सीधा सा मतलब होता है कि V2 is greater than V1, यानी कि यहाँ पर भी जब सॉलिड टू वेपर्स में कोई, ए, मैटर या कोई सब्सटेंस यानी कि वाटर के केस में हम बात देख रहे हैं तो वॉल्यूम इंक्रीज करता है, यानी कि when state changes from ice to water vapours the volume increases. State changes from ice to water vapor, water vapors की मैं बात कर रहा हूं, then volume increases.
तो प्यारे बच्चों, आप लोग पढ़ रहे हैं स्टेट्स के बारे में। अब हम इस पॉइंट की बात कर लेते हैं। यहाँ पर ये क्या है, जैसे सपोज कीजिए कि मैं इसको इस तरह से कर लेते हैं, हम इसको हटा देते हैं। ये देखिए, ये अलग-अलग, ये हमारी लाइन थी, ये हमारी फ्यूजन लाइन है, ये हमारी वेपराइजेशन लाइन है और ये हमारी सब्लिमेशन लाइन है। अब अगर इन लाइंस को हम आगे की तरफ बढ़ाते हैं ऐसे, ये देखिए, तो ये किसी एक पॉइंट पर जाकर के मिल जाती हैं, इस पॉइंट के ऊपर मिल गई। इसी पॉइंट को अब यहाँ से देखिए, यहाँ पर लिक्विड भी है, आइस यानी कि सॉलिड आइस भी है और यहाँ वाटर वेपर भी। ये तीनों ही स्टेट्स एक साथ एग्जिस्ट कर रही हैं इस Phase Diagram पर। इस पॉइंट को हम कहते हैं Triple Point. Triple Point. अब देखिए, मैंने अभी आपको बताया कि इन तीनों ही लाइंस को, यानी when three lines are extended, यानी कि अगर हम इन लाइंस को आगे बढ़ाएँ तो क्या होता है, they meet at a point O. ये ओ पॉइंट पे जाकर के मिल रही हैं। This point is called Triple Point. इस पॉइंट को हम क्या कहेंगे, Triple Point. At this point all these three states coexist simultaneously. At this point all three states of matter, यहां हम वाटर, अ, ले रहे हैं, यानी कि वाटर की तीनों स्टेट कोएग्जिस्ट साइमल्टेनियसली। तो प्यारे बच्चों, जैसे आपसे पूछें कि what is the Triple Point, तो आप क्या कहेंगे, it is the point in Phase Diagram where all the three states of matter coexist simultaneously. अच्छा, एक पॉइंट और कि इसके कोरस्पॉन्डिंग, Triple Point के कोरस्पॉन्डिंग जो प्रेशर होता है उसे Triple Point प्रेशर कहते हैं, और इसके कोरस्पॉन्डिंग जो टेम्परेचर होता है उसे हम Triple Point टेम्परेचर कहते हैं। यानी कि the pressure, the pressure corresponding to triple point is called triple point pressure. Pressure and, uh, the temperature corresponding to, to triple point temperature. तो प्यारे बच्चों, आज हमने Phase Diagram और Triple Point के बारे में और कुछ टर्म्स जो इनमें यूज होनी थी उनको एक्सप्लेन किया, उनको डिफाइन किया और एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपका, अ, क्लियर हो जाए, आपके माइंड में इनके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएं और पूरा क्वेश्चन आप एग्जाम्स में लिख के आ सकें, अच्छी स्कोरिंग कर सकें, इसका हमारा भरसक प्रयास रहता है। इसके लिए प्यारे बच्चों, आपको हमारे दो चैनल्स हैं, IC Sir Physics और PhysicsbyICSir, इन दोनों ही चैनल्स पर आपके तमाम फिजिक्स के सॉल्यूशंस आपको मिल जाएंगे, आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम से संबंधित भी और आपके जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जब कोई कॉन्सेप्ट्स आते हैं तो वो भी क्लियर होंगे। साथ में हम समय-समय पर इन्हीं दोनों चैनल्स पर मोटिवेशनल लेक्चर और कुछ रीजनिंग, कुछ कारण जो फिजिक्स से रिलेटेड डेली लाइफ में होते हैं उनके शॉर्ट वीडियोस भी हम लोग अपलोड करते रहते हैं, ताकि आपके सभी तरह की फिजिक्स आपको इन्हीं दो चैनल्स पे मिल जाए। तो इन्हीं दो चैनल्स के साथ जुड़े रहने के लिए इनको आप सब्सक्राइब कर लीजिए और जो है बेल आइकन ज़रूर दबा दें और जो भी आपके जो सजेशंस हैं वो कमेंट्स हमें ज़रूर दें, ताकि हम आने वाले वीडियोज़ में उसको और ज़्यादा इफेक्टिव बना सकें, जो आपके लिए और ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो सके। हम साथ-साथ में Hand Written Notes, बिल्कुल जो, अ, ओरिजिनल मैं अपनी ही हैंड राइटिंग में लिख करके आपके लिए, अ, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा और उससे भी आप, अ, Hand Written Notes को डाउनलोड कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर आपके इसी यूनिट का रहने वाला है उसमें हम Phase Diagram of carbon dioxide कहेंगे। देखिए, कई वो उसकी जो नेचर होती है वो वाटर से डिफरेंट है, तो उसका Phase Diagram कैसा होता है उस पर भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो मिलते हैं उसी आर्टिकल के साथ नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much.